बहुत सुंदर शिक्षा है। श्रीमान भूरिजन प्रभु ने इनकी जपा बुक से मुझे बहुत लाभ हुआ था और उसमें वो समझाते हैं, एक सूत्र है बीइंग detached. इसका क्या मतलब है? देखिए, भगवान का नाम जप करते हैं हम लोग और हर दिन हमारे चित्त की अवस्था एक जैसी नहीं होती, हर क्षण हमारे चित्त की अवस्था एक जैसी नहीं होती है। आप देख सकते हैं और समझने का प्रयास कीजिए कि जो हमारा मन है वह भौतिक रसों को आस्वादन करने में ही समर्थ होता है, वह आध्यात्मिक रस को आस्वादन करने का समर्थ नहीं होता है। तो जिस समय हमारा मन जप को छोड़कर कहीं और जा रहा है तो वह किसी भौतिक विषय का आस्वादन कर रहा होता है। और ऐसा हो सकता है कि हम लोग पंद्रह माला भी, पंद्रह की पंद्रह माला निकल जाए और व्यक्ति एक भी नाम को ना सुने, Hare Krishna Hare Krishna Hare Rama हरे करते पूरा निकल जाए। लेकिन फिर भी हमारे पास ये फ्री will है, हमारी स्वेच्छा है कि हम सोलहवें माला को फिर ध्यानपूर्वक करने का प्रयास कर सकते हैं। हमने देखा होगा कभी कभी मन में लगता है ये काम करना है, टू do list रहती है, या फ्यूचर के बारे में सोच रहे होते हैं, या किसी भक्त के प्रति हमारी द्वेष भावना आ जाती है, उसने हमसे ऐसा किया हम उसको ऐसा कर देंगे, या किसी ने हमको दुख दिया तो उसके बारे में सोचते रहते हैं, या मैं बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ, उसने मुझे कितना दुख दिया, इस प्रकार की बहुत सारी बातें सोचते हैं। लेकिन फिर भी यह सब होते हुए भी हमको फोकस करना है और तभी हम प्रगति कर पाएंगे। ये बात समझने वाली है। समझ पा रहे हैं सबको? बा-, बाह्य विषयों पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। कंट्रोल अगर केवल है इस बात पे तो कि हम इस समय राइट now भगवान के नाम को बड़े ध्यानपूर्वक श्रवण कर सकते हैं और समझते हुए कि ये जितना ज़्यादा करेंगे उतना ही इन सब चीज़ों से अपने आप हम विरक्त भी होते चले जाएंगे। क्योंकि जिन चीज़ों पे मन अभी लग रहा है कुछ क्षणों के बाद मन कहीं और चला जाएगा, यानी कि वो वस्तु, वो, वो, वो विषय महत्वपूर्ण था ही नहीं, लेकिन उस क्षण मन उसको बोलेगा नहीं ये बहुत महत्वपूर्ण विषय, इसको तुम इतना सोचो कि अब ये जप करना, ये ध्यानपूर्वक जप करना है तो बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। ये सब समझ पा रहे होंगे मेरी बात। और इसी बात को भगवान Bhagwad Gita में कहते हैं, लाभा लाभव जया जयो समय सुखे दुखे समय कृत्वा लाभा लाभव जया जयो ततो युद्धाय युध्यस्व। हाँ, श्लोक भूल गया, लेकिन आगे बात, बात बहुत सिंपल कह रहे हैं, युद्धाय कृत निश्चय, युद्धाय कृत निश्चय। तो कह रहे हैं कि देखो तुम लाभ और अलाभ, जय और पराजय, सुख दुख की चिंता ना करते हुए मेरा कर्तव्य है, इसको भावना में रख, ऐसी भावना रखते हुए तुम अपने युद्ध को करो। तो युद्ध तो अर्जुन को करना है, हमें क्या करना है, जप करना है। और एक बहुत इंटरेस्टिंग बात, अगर इसी युद्ध वाले एग्जाम्पल को लीजिए, मान लीजिए कि आप एक सैनिक हैं और आप उग्रवादी को ढूंढ रहे हैं, तो उग्रवादी दिखेगा मान लो हल्का सा, तो तुरंत गोली मारने का प्रयास करेंगे, फिर वो भाग जाएगा, फिर दिखेगा तो फिर मारने का प्रयास करेंगे। उसी प्रकार से हम जब करते हैं, बहुत सारे विचार आते हैं, उधर ध्यान न दें, हम इस बात पे फोकस करें कि इस समय Hare Krishna मंत्र को मैं, मैं अपने मन को केंद्रीभूत करके एक क्षण के लिए भगवान का नाम उच्चारण करने का प्रयास कर रहा हूँ। एक्चुअली चार सेकंड लगते हैं नाम उच्चारण करने में, पूरा महामंत्र करने में। तो उस चार सेकंड के लिए मेरे अपने मन को स्थिर करना है, प्रयास करना है। प्रयास कीजिए, इसका बड़ा बड़ा फर्क पड़ जाता है। बाकी सुनने सुनाने वाली बात तो है ही, लेकिन जितना ज़्यादा हम गंभीरता से नाम उच्चारण करेंगे उतना ही जीवन में प्रगति महसूस करेंगे, और जितनी प्रगति महसूस करेंगे उतना ही भगवान में आसक्त हो जाएंगे।
Attention has seeds of attraction. तो अनासक्त तो रहना ही है अपनी सो कॉल्ड पराजय से, और बड़ी सुंदर बात है इस पर। साथ साथ भगवान पे नाम उच्चारण करना है। हम लोग हार ही नहीं सकते हैं, हम सब लोगों का परफेक्शन गारंटीड है। यहाँ के उतार चढ़ाव को ना मद्देनज़र रखते हुए ये समझें कि हम लोग जीतेंगे ही, हम भगवान के पास पहुँचेंगे ही अगर नाम उच्चारण करते रहे। ये विश्वास भक्त को होना चाहिए। भले इस समय लग रहा है कि बहुत सारी परेशानी है, ये है फलाना ढिमकाना, लेकिन ना, हम जीतेंगे ही, भगवान के पास पहुँचेंगे ही। भगवान इस बात को बोल चुके हैं, ना मे भक्त प्रणश्यति, मेरा भक्त का, का नाश कभी नहीं हो सकता और मेरा भक्त मेरे पास आएगा ही। तो इसलिए व्यक्ति को नाम उच्चारण करते समय इस बात से निरासक्त रहना चाहिए कि मन में क्या चल रहा है, जीभ से बोले और श्रवण करने का प्रयास करे। Hare Krishna.